10वीं और 12वीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा 1 मार्च से शुरू होने वाली है और बीते साल की तुलना में भिंड जिले में केंद्रों की संख्या बढ़ाई गई है। जिले में सत्तावन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। हाई स्कूल में छात्रों की संख्या इक्कीस हजार से ज्यादा है और वहीं 12वीं में छात्रों की संख्या अठारह हजार से ज्यादा है। कलेक्टर सतीश कुमार एस ने बताया कि किसी भी कीमत पर हम नकल नहीं होने देंगे। अगर जो लोग नकल करने का मंसूबा रखे हुए हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
कलेक्टर सतीश कुमार ऐसे भिंड प्रशासन ने पूर्ण रूप से पूरी तैयारी कर ली है। मैं उनसे बात करूंगा, सर किस तरीके की तैयारी की है?
High school and higher secondary school का जो बोर्ड एग्जाम्स है फर्स्ट ऑफ मार्च से लेकर वो पूरा महीने एग्ज़ाम्स चलेंगे। तो ये सुबह नौ से बारह बजे तक एग्ज़ाम्स होंगे। तो इस एग्ज़ाम्स में नकल रहित एग्ज़ाम्स हो और एक पीसफुल एग्ज़ाम संपन्न हो जाएं, इसमें पिछले सालों में भी यहाँ काफ़ी कार्रवाई किए गए हैं और इस साल में भी उसी तुलना में कार्रवाई की जा रही है। सत्तावन सेंटर से पूरा जिला में और हाई स्कूल का इक्कीस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स परीक्षा में भाग लेंगे और हायर सेकेंडरी का अठारह हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स परीक्षा में भाग लेंगे। प्रत्येक जो परीक्षा जो केंद्र है उसमें प्रत्येक रूम में CCTV कैमरा का व्यवस्था किया गया है। उसका व्यूइंग ब्लॉक लेवल पर भी व्यूइंग होगा और यहाँ डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी जो कंट्रोल रूम स्थापित किए गए हैं उसमें भी प्रत्येक केंद्र का और प्रत्येक क्लास का जो गतिविधियां हैं ये पूरा यहाँ से कंट्रोल रूम से व्यू किया जाएगा। इसके अलावा ड्रोन कैमरा का भी व्यवस्था करेंगे। प्रत्येक जो स्कूल में जो केंद्राध्यक्ष और सहायक केंद्राध्यक्ष तो जो एग्जाम्स कंडक्ट करने के लिए है ही है नियुक्त, और इसके अलावा प्रत्येक केंद्र में एक ऑब्जर्वर प्रेक्षक हमने जिला स्तर का जो अधिकारी है वरिष्ठ अधिकारी को प्रत्येक केंद्र में हमने नियुक्त किए गए हैं जो पूरा परीक्षा समय में वहां निगरानी रखेंगे। और इसके अलावा फ्लाइंग स्क्वाड्स प्रति दो या तीन स्कूल के बीच में एक फ्लाइंग स्क्वाड हमने किए गए हैं जो मजिस्ट्रेट लेवल अधिकारी रहेंगे, जिसके साथ पुलिस अधिकारी भी सम्मिलित रहेंगे और ये पूरा केंद्रों में भ्रमण करते रहेंगे। और ये जो सुबह नौ बजे से लेकर बारह बजे का जो एग्जाम्स है इसका पूरा का पूरा कंट्रोल रूम यहाँ जिला लेवल पर एवं ब्लॉक लेवल पर स्थापित होकर इसका पल पल का निगरानी रखा जाएगा।
हमारे साथ भिंड कलेक्टर सतीश कुमार एस, इनका साफ तौर पर कहना है कि धारा एक सौ चवालीस लगी हुई है, कोई भी परीक्षाओं का उल्लंघन करेगा तो उन पर एफ आई आर होगी। सौरभ शर्मा, बंसल न्यूज, भिंड।